बड़ी हुई शराब लाइसेंस फीस और कोटा प्रणाली को पुरी तरह हटाने के लिए चमबा की होटल एंड रेस्टोरेंट एसोसेशन द्वारा एस्टियम चमबा दिप्ती मढधोत्रा के माध्यम से प्रदेश सरकार को एक ग्यापन भेजा गया जिसमें एसोसेशन ने य पार्थिक द्रिश्टी से इतने मजबूत नहीं है आपकारी एवं करधान नीती 2019-2020 के तहट रखे गए प्रावधानों के कारण हिमाचल प्रदेश के होटल एंड रेस्टोरेंट मालिकों को होने वाले नुकसान को देखते हुए होटल एंड रेस्टोरेंट मालिकों ने इ इस तोरान SDM चमबा दिप्ती मंडोत्रा के माध्यम से प्रदेश सरकार को 51 पत्र भी भेजा जिसमें प्रदेश के आर्थिक दशा का हवाला देते हुए सरकार से इस निर्णे को वापिस लेने की मांग की होटल एंड रेस्टोरेंट मालिकों द्वारा इस तोरान ये भी मा पैद रूप से बिक्रही शराब के मामलों पर भी शिकंजा कसे क्योंकि इस कारण भी होटल और रेस्टोरेंट व्यवसाईयों को भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है कोटा बरोत्री है उसे कम स्टेज पर निराज़त किया जाए जो हमारे कोटे बढ़ा दिये हैं साथ में उनने 30 बढ़ा दिये है और जर्मानिया का सदोजन किया है उसे भी बंद किया जाए माची परदेश में सरकार में अवकारी करदान में दिवाग में जो एकसाइज पॉलसी दोजार पनीस बीस बनाई है उसमें कुछ अपनी मर्जी से हमें कॉन्फिडेंस में बिना लिए ऐसी पॉलसीयां बना दी है जो मनजूर नहीं है हमारा जैसे चंबा जिले और वी जिले ऐसी पॉलसी बनाई है कि वहाँ पर सराव की और ग्राकों की बहुत कमी है लेकिन सरकार ने अपनी मर्जी से इसको अधिक कर दिया है जो कि हमारे पिछले कई सालों से बाहर चाग गए है पिछली नितिके अनुशार जो हमारी फीस से कम थी हमारे एरिये को देखते हूँ लेकिन इस गवर्मेंट ने या इस पॉलसी बनाने वाले ने इस बार उसको लगबत बुगना कर दिया है क्या फीस है क्या जुर्मारने की रासी है और क्या कोट है सिटी चैनल के लिए चंबा से पुनीत मिलहोतरा की रिपोर्ट